Friends, आज हम थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ने वाले हैं international human resource management. तो international human resource management वैसे तो हम देखें तो ये हमारा एचआरएम की तरह ही होता है कि हमने ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करना है एट वर्क प्लेस। तो एचआरएम हमारा क्या है? HRM is that process of management which develop and manages the human element of an enterprise. Human resource are the wealth of the organization which can help it in achieving its goals. तो हमारे बेसिकली एचआरएम में हमारे क्या क्या आता है, एचआरएम में हमारे ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में हमारी क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं। HR planning, job analysis, job design, job enrichment, recruitment, selection, placement and induction, promotion, transfer, training, executive development, career planning and development, performance appraisal, working environment, quality of working life, managing quality and productivity, job satisfaction, stress management. और भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर पढ़ चुके हैं। और हमारा ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में क्या होता है कि जो भी ये हम एक्टिविटी कर रहे हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की, वो एक डोमेस्टिक लेवल पे कर रहे हैं, नेशनल लेवल पे कर रहे हैं और इंटरनेशनल वर्ड ऐड हो गया है एचआरएम के अंदर। अगर इंटरनेशनल वर्ड ऐड हो गया देन इंटरनेशनल मीन्स जब हम बात कर रहे हैं किसी बाहर कंट्री की भी, है ना, तो जब दो और दो से ज़्यादा कंट्रीज इंक्लूड होती है तो वो हमारा हो जाता है इंटरनेशनल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, ठीक है। तो हमारा क्या हो गया कि एम्प्लॉयज़ को मैनेज करना from many countries at world level, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी हो जाएगी जब हम बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है, मार्केटिंग कर रहे हैं, इंटरनेशनल ट्रेड एंड प्रैक्टिसेस कर रहे हैं between two and more countries, ठीक है। इसके बाद है ट्रेडिशनल थ्योरी एक्स को रिप्लेस कर दिया गया है मॉडर्न थ्योरी वाई से। तो जो है हम अब हम क्या ट्रीट करते हैं, हमारे एम्प्लॉयज़ को एज ए एसेट ट्रीट करते हैं। तो देखो हमारी थ्योरी एक्स क्या कहती थी जो डगलस मैकग्रेगर ने दी थी, ये क्या इन्होंने दो थ्योरी दी थी, traditional theory X and modern theory Y. तो ट्रेडिशनल थ्योरी एक्स हमारी क्या बोलती है कि जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं वो क्या उनको हर चीज़ें बतानी पड़ती है, tell them to work and only then they will work, ठीक है, otherwise they do not work. हम उनको मोटिवेशन देना पड़ता है और उनको सिर्फ एक जो हमारी हिरार्की नीड्स ऑफ थ्योरी हमने पढ़ी है तो ये सिर्फ एक फिजिकल एंड सिक्योरिटी नीड्स तक ही लिमिटेड है, ठीक है। हाई लेवल वाली थिंग्स मोटिवेशन जैसे self actualization, status estimation, status needs, ठीक है, ये नीड्स इनकी नहीं होती है। और अगर ये इनको एक चीज़ है कि इनको ऑर्डर दिए जाते हैं, अगर ये काम नहीं करते तो पनिश किया जाता है। पर हमारी मॉडर्न थ्योरी वाई क्या कहती है कि उनको अच्छी प्रोवाइड करवानी हमने कंडीशन, वर्किंग कंडीशन अच्छी होनी चाहिए, फुल एफर्ट दिखा सके जिससे वो सेल्फ डायरेक्शन होती है, उनकी प्रॉपर एनवायरनमेंट देना चाहिए, ठीक है। और उनकी जो नीड है वो क्या होती है, self actualization, esteem and status needs, मतलब हाई लेवल वाली नीड्स होती है उनकी। तो तब इन दोनों थ्योरी का कंक्लूजन निकाला गया, तो उसमें ये बोला गया कि अगर हम थ्योरी एक्स को फॉलो करते हैं तो हम कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकते, ठीक है। जो हमारे अगर जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको आ, क्या बोलेंगे, अटेन करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो हमें क्या करना चाहिए, जो भी है हमारे एम्प्लॉयज़ उनके साथ सॉफ्ट एटीट्यूड रखना चाहिए, उनके साथ रिलेशन अच्छे रखने चाहिए, उनको अच्छे से गाइड देनी चाहिए, ठीक है, और प्रॉपर मैनेजमेंट होना चाहिए। तो हमारी मॉडर्न थ्योरी वाई है वो फॉलो करनी चाहिए। और इसके अंदर भी मैं यही बोलूँगी कि जो थ्योरी एक्स है उसको रिप्लेस कर दिया गया थ्योरी वाई के साथ, ठीक है। तो थ्योरी वाई अप्लाई होती है ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। फिर हम बात करते हैं इंटरनेशनल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। तो ये क्या एक प्रोसेस है of procuring, allocating, effectively utilizing human resources in an international business is called international human resource management. कि जो हमारे ह्यूमन रिसोर्सेज हैं हम हम उनका प्रॉपर यूटिलाइज कर सके, उनकी efficiency को इंक्रीज़ कर सके। इससे क्या होगा, अगर हम क्या करेंगे, हम अपने जो ह्यूमन रिसोर्स है उसका फुल यूटिलाइजेशन करेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा कि हम अपने ऑब्जेक्टिव्स को भी इजीली अचीव कर सकते हैं। और कंपिटिटर्स भी इतने सारे हैं मार्केट में, तो उस चीज़ को भी देखना पड़ेगा जिससे उनका टर्नओवर कम रहे, ठीक है। फिर है कि इम्पोर्टेंस क्या है इंटरनेशनल ह्यूमन रिसोर्सेज की। तो इंटर अगर हम देखें तो हमारे ह्यूमन रिसोर्स है वो बहुत एसेंशियल पार्ट है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है। तो उनको अच्छे से ट्रीट करना, उनको इम्पोर्टेंस देना, उनकी डेवलपमेंट के लिए कुछ प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवाना, उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाना, उनकी नीड्स को देखना, उनको सेटिस्फाई करना, ठीक है, ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो ये इम्पोर्टेंस होगी हमारी ह्यूमन रिसोर्स की एट इंटरनेशनल लेवल। फिर कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, इसकी मैं ऑलरेडी वैसे वीडियो बना चुकी हूँ कि कल्चर कैसा है, इकोनॉमिक एजुकेशन बैकग्राउंड कैसा है, क्योंकि हर कंट्री का एजुकेशन ब्राउन ग्राउंड के बैकग्राउंड और उनके रूल रेगुलेशन हर चीज़ अलग अलग होती है, ठीक है। तो ये वहाँ पे अफेक्ट करती है चीज़ें। पॉलिटिकल लीगल सिस्टम कैसा है, इकोनॉमिक सिस्टम कैसा है, इकोनॉमिक कंडीशन कैसी है, कैसे वहाँ के वैल्यूज़ हैं, ठीक है। तो मार्केटिंग स्टैंडर्ड कैसे हैं, फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट कैसी है, उनकी पर कैपिटा इनकम कैसी है, लाइफ साइकिल स्टेज कैसा, उनका स्टैंडर्ड, मतलब हर चीज़ क्या, टेक्नोलॉजी कौन सी यूज़ कर रहे हैं, एचआर स्ट्रेटजी कौन सी यूज़ कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती है हमारे एचआरएम को एट international level. फिर है जो मेन टॉपिक है हमारा फंक्शन। तो फंक्शन की अगर हम बात करें तो इसके मेनली है जो हमारे पांच फंक्शन हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं recruitment एंड selection की। तो सबसे पहले तो आपको मतलब पता होना चाहिए कि recruitment का मतलब क्या होता है और selection का मतलब क्या होता है। Recruitment is concerned with developing suitable techniques for attracting more and more candidate. इसके अंदर हम क्या ट्राई करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट हमारी जो भी हमने वैकेंसी निकाली उसके लिए अप्लाई करें। और selection में हम क्या करते हैं, selection is the process of selecting candidate from employment. कि हम यहाँ पे एक तरह से देखें तो recruitment के अंदर हम क्या करें, एक पॉजिटिव है, ठीक है, प्रोसेस, और selection हमारा एक नेगेटिव प्रोसेस है क्योंकि वहाँ पे हम लोगों को रिजेक्ट कर रहे हैं और जो हमें सही लग रहा है कि जो हमारी जो जॉब रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर रहा है, उसकी क्वालिफिकेशन उसके अकॉर्डिंग है, तो हम उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट हमारा आता है developing and training. Development development and training क्या होता है हमारा? Training is the act of increasing the knowledge, training is the act of increasing the knowledge and skills. तो हमारा development एंड training क्या है कि हम इसके अंदर चाहते हैं कि हम सफिशिएंट training प्रोवाइड करवा सकें <coughs> एम्प्लॉयज़ को, जिससे क्या हो सके कि उनके भी गोल अचीव हो सके और हम वो जिससे बेटर परफॉर्मेंस दें और हमारे कंपनीज़ की भी ग्रोथ हो। Training is the act of increasing the knowledge and skills of an employee for doing a specified job. की जो स्पेसिफाइड वो जॉब कर रहा है उसके लिए उसको क्या क्या skills और नॉलेज की रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग हम उनको training प्रोवाइड करेंगे जिससे वो एक अच्छे सी परफॉर्मेंस हमें दे सके, जिससे हमारे वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज मिनिमाइज हो सके और हम फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज कर सके। Development takes place when the individual is internally motivated. तो development हम तब करें, तब ही हो सकती है अगर एम्प्लॉय खुद भी चाहते हैं। फिर इसके अंदर हमारी दो अप्रोच आती हैं, in a centralized approach and in a decentralized approach. Centralize approach हमारी क्या कहती है कि जो भी जैसे कोई कंपनी है तो एक जगह जहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है वहाँ पे इन्होंने अपनी कॉर्पोरेट training बना रखी है, ठीक है, मतलब अलग से अपनी एक training सेंटर बना रखा है। तो जिसको भी एम्प्लॉयज़ को जहाँ से भी अगर दूसरी कंट्री में भी है ना हमारी, जैसे अगर हम इंटरनेशनल बिजनेस पे करें तो वहाँ पे हमारे दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज़ में होंगे एम्प्लॉयज़, तो जहाँ अगर दूसरी कंट्री में भी है एम्प्लॉयज़ तो अगर उसको भी हमने training प्रोवाइड करनी है तो वो जहाँ पे हमारा हेडक्वार्टर है वहाँ पे आके training लेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेंट्रलाइज्ड अप्रोच। डिसेंट्रलाइज डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच के अंदर क्या कहते हैं कि training जो लोकल एरिया है जहाँ पे वो एम्प्लॉय है वहीं पे प्रोवाइड, जहाँ जहाँ जैसे हमारी ब्रांचेज है कंपनी की वहाँ हर जगह हमने अपने साथ में training सेंटर भी है हमारे कि हम वहीं पे एम्प्लॉयज़ को training प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो हम इन दोनों में से कोई भी जैसे जो कंपनी को सूटेबल लगती है उसके अकॉर्डिंग वो ले लेते हैं, ठीक है। तो local people develop training materials and techniques for use in their own area. It is important that trainer must be qualified. फिर हम बात करते हैं performance evaluation की, ये कि हमने उनकी परफॉर्मेंस को इवेलुएट करना चाहिए एट रेगुलर इंटरवल, जिससे क्या हो सके कि अगर हम देखें कि उनको training की नीड है तो हम उनको training प्रोवाइड करवाएंगे। अगर हमें लगता है कि हाँ उनके पास अच्छी नॉलेज है, वो कोई और जॉब भी कर सकते हैं, उनको हम प्रमोट कर सकते हैं, रिवॉर्ड्स दे सकते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा कि वो और अच्छी परफॉर्मेंस देंगे हमें और हमारी कंपनीज की क्या होगी, कंपनी की भी efficiency इंक्रीज़ होएगी, ग्रोथ होएगी। तो ये ज़रूरी है। ये डिपेंड करता है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की overall human resource management strategy कैसी है। इसके बाद हम बात करते हैं remuneration एंड बेनिफिट्स की। इसका ये है, इसके अंदर दो चीज़ आती हैं remuneration एंड बेनिफिट के अंदर। First is comparability and the second is major concern is cost. Comparability ये है कि जैसे एक कंट्री में है कोई बहुत अच्छा है जिसको हम अपने कंपनी में काम करवाना चाहते हैं, ठीक है, कोई दूसरी कंट्री का बंदा हमारी इंडिया में आ रहा है, हम उसको इंडिया में लेके आ रहे हैं, तो वहाँ पे उसको remuneration मिल रही है टू लाख, और वो हमारे पास आके अगर हम उसे बुला रहे हैं काम करवाने के लिए, उसके पास अच्छी नॉलेज है, टेक्निक है, हमें लगता है कि वो हमें बहुत फ़ायदा देगा, तो हम उसको बुला रहे हैं, हम उसको पे कर रहे हैं फिफ्टी थाउजेंड, तो क्या वो हमारे लिए काम करेगा? नहीं ना। तो हम ये देखेंगे, कंपेरेबिलिटी देखेंगे कि वहाँ पे उसको कितने बेनिफिट मिल रहे हैं और हम उसको कितने बेनिफिट दे रहे हैं, हम ऐसा क्या करें कि वो हमारे पास काम करे। दूसरी चीज़ हमारी आती है कॉस्ट, कि हम उसको लेके आ रहे हैं, अगर वो वहाँ दूसरी कंट्री का बंदा अगर वो हमारी कंट्री में आएगा उससे हमारी क्या क्या कॉस्ट लग रही है, ठीक है, तो ये चीज़ें भी हम देखेंगे। फिर उसके बाद है हमारा the labour relations. Labour relations में हमारा है कि जो Management का रिलेशन है और जो लेबर का एम्प्लॉयज़ का रिलेशन है, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयज़ का रिलेशन अच्छा होना चाहिए। आ, कुछ कुछ कंट्रीज़ में ऐसा भी होता है कि गवर्नमेंट ने रूल रेगुलेशन बनाए होते हैं कि लेबर के मतलब ऐसे रिलेशन होना चाहिए, ऐसे उनके लिए कुछ स्कीम्स वगैरह भी होती है जो हर कंपनी को फॉलो करनी पड़ती है। और अगर हम वैसे भी बात करें तो लेबर का रिलेशन अच्छा होना चाहिए जिससे उनकी टर्नओवर कम हो, वो ज़्यादा सेटिस्फाई रहे, अच्छे से मोटिवेट होके अपना हंड्रेड परसेंट दे हमें, जिससे क्या होगा हमें रिजल्ट अच्छे आएंगे, उनकी efficiency इंक्रीज़ होगी, तो ओवरऑल कंपनी को भी बेनिफिट होगा, कंपनी की भी efficiency इंक्रीज़ होगी। अगर हम उनके अंदर कोई भी एक्सपेंसेस कॉस्ट उनको उनके ऊपर लगा रहे हैं, हम मतलब पैसा लगा रहे हैं, कोई उनको training प्रोवाइड कर रहे हैं, उसे एज ए इन्वेस्टमेंट ट्रीट करें, ना कि हम उसको ये सोचें कि हमारी कॉस्ट बढ़ रही है, ठीक है। एक पॉजिटिव लेके चलना है। So thank you so much. अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। Keep watching me and please subscribe my channel for more videos. Have a good day.